नमस्कार, सामने दिखाई दे रही तस्वीरें चकेरिया गांव की हैं, जहां पे आपको बता दें कि सरकार द्वारा जो ट्रांसफ़र पॉलिसी चलाई गई है, ट्रांसफ़र करके अध्यापकों को एक स्कूल से दूसरे स्कूल में भेजा जा रहा है, तो उसके खिलाफ जो है वो गांव के लोग इकट्ठा हो रहे हैं। यहाँ पे आप देखिएगा तस्वीरों में कि ग्रामीणों ने चकेरिया के पास में रोड जो है वो जाम कर दिया है, रोड को रोक रखा है और साफ तौर पे सरकार से एक ही मांग है कि जिस पॉलिसी के तहत अध्यापकों को यहाँ से ट्रांसफ़र किया गया है स्कूल से, sarkarischool से, उसी पॉलिसी के तहत अध्यापक यहाँ पे भेजे जाएँ। ऐसे में बच्चों की पढ़ाई जो है वो काफ़ी समय से बाधित हो रही है। लगातार पूरे Haryana भर से खबरें सामने आ रही हैं कि अध्यापकों का तबादला जो है वो किया जा रहा है, लेकिन एक बात समझ में नहीं आती कि जिन स्कूलों से अध्यापक चले जाते हैं जिस पॉलिसी के तहत, क्या उसी पॉलिसी के तहत उन स्कूलों के अंदर अध्यापक और नहीं आ सकते? अगर आ सकते हैं तो अब तक क्यों नहीं आ रहे हैं? ये सबसे बड़ा सवाल जो है वो सरकार की कार्यप्रणाली पे खड़ा होता है। तो ऐसे में गांव के लोग जो है वो लगातार सरकार के खिलाफ लामबंद होते हुए दिखाई दे रहे हैं। जगह-जगह से यही खबरें निकल करके सामने आ रही हैं कि अध्यापकों के ट्रांसफ़र के चलते और अध्यापकों की कमी के चलते जो है वो गांव के लोग जो है वो स्कूलों के आगे धरना दे रहे हैं, स्कूलों के गेट को ताला लगा रहे हैं। कुछ लोग जो है वो इस तरह से रोड जाम करके अपना रोष प्रदर्शन जो है वो कर रहे हैं। तो ऐसे में सरकार को चाहिए कि जिन स्कूलों से अध्यापकों की बदली की गई है, अध्यापकों का तबादला किया गया है, तो उसी पॉलिसी के तहत उन्हीं स्कूलों के अंदर जो है वो दूसरे अध्यापकों की नियुक्ति जो है वो अतिशीघ्र की जानी चाहिए, जिससे कि बच्चों की पढ़ाई जो है वो बाधित ना हो सके और ग्रामीणों को अपने बच्चों की पढ़ाई की चिंता ना हो और ग्रामीणों को इस तरह से प्रदर्शन और धरने प्रदर्शन और रोड जाम जैसे कदम जो है वो ना उठाने पड़े। ऐसे में जब एक सर, sarkarischool पे ताला लग जाता है तो कहीं ना कहीं शिक्षा नीति आ, पर भी सवालिया निशान जो है वो खड़ा होता है, सवालिया निशान लग जाता है कि आखिर ये किस तरह की शिक्षा नीति है कि गांव के लोग स्कूलों के गेट को ताला लगाने को मजबूर हो रखे हैं। तो ऐसे में ग्रामीणों का साफ तौर पे सीधा-सीधा आरोप यही है कि जिस पॉलिसी के तहत अध्यापकों की बदली यहाँ से हुई है, तबादला हुआ है, उसी पॉलिसी के तहत दूसरे अध्यापकों का तबादला यहाँ क्यों नहीं होता है। तो ये सवाल का जवाब जो है वो सरकार और सरकार के प्रतिनिधि ही दे सकते हैं। लेकिन फ़िलहाल सिरसा की अगर बात करूं तो सिरसा जिला के प्रत्येक गांव के अंदर जिन जिन स्कूलों के अंदर इस तरह की समस्याएं आई हैं, वो तमाम स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों के अभिभावकों को उनके बच्चों के भविष्य की चिंता सताने लगी है और सरकार के खिलाफ रोष प्रदर्शन लगातार करते हुए दिखाई दे रहे हैं। खैर, आप कौन से गांव से इस वीडियो को देख रहे हैं कि आपके गांव में भी इस तरह का हाल, इस तरह से ट्रांसफ़र पॉलिसी के तहत अध्यापकों की कमी देखने को मिली है, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस वीडियो को जितना हो सकता है शेयर कीजिएगा ताकि हर गांव के लोगों तक वीडियो जो है वो पहुंच सके और सरकार तक वीडियो पहुंच सके, ताकि वो जिस ट्रांसफ़र पॉलिसी के तहत अध्यापकों का तबादला कर रहे हैं तो उसी पॉलिसी के तहत अध्यापकों को की नियुक्ति जो है वो उन्हीं स्कूलों के अंदर कर दी जाए।